नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो Rohilogy. FCI AG 3 का एग्जाम एक तारीख से हो रहा है, एक को हुआ, उसके बाद सात को हुआ, उसके बाद 14 को होगा, फिर 28 को होगा, 29 को होगा। इसमें जो जीएस बहुत ही अपना एक उम्दा पोजीशन रख रहा है, बहुत अच्छा पोजीशन रख रहा है। तो जीएस का जो सेक्शन है उसमें एक CURRENT AFFAIRS सेक्शन है और CURRENT AFFAIRS जो है वो मैक्सिमम स्टूडेंट्स उसको ट्रैक नहीं कर पा रहे हैं कि CURRENT AFFAIRS आ कहां से आ रहा है। तो आज इसी विषय पे चर्चा करेंगे और मैं आपको सटीक बताऊंगा कि CURRENT AFFAIRS कहां से आ रहा है और कौन सा CURRENT AFFAIRS पढ़ कर जाएं जो आपका एग्जाम में सटीक भिड़े, क्योंकि CURRENT AFFAIRS जो है बहुत सारे लोग बहुत इधर उधर का पढ़ ले रहे हैं जो कि एग्जाम में आ नहीं रहा है। और आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि जो टॉपिक से जो CURRENT AFFAIRS प्रीवियस एग्जाम में मतलब कि एक या सात तारीख को आ चुका है, आप मानकर चलिए कि वो टॉपिक हो सकता है कि रिपीट नहीं करे, उससे बस थोड़ा सा एक स्टेप आगे जाएगा। तो इन सब बातों पे चर्चा होगी इस वीडियो में। सात जनवरी को जो क्वेश्चन आया था सारे CURRENT AFFAIRS वो भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसी के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि CURRENT AFFAIRS देखिए एग्जैक्टली कहां से पूछ रहा है। बहुत रिसेंट CURRENT AFFAIRS पूछ रहा है, आप जानिएगा तो चौंक जाइएगा कि यहां से कैसे पूछ सकता है CURRENT AFFAIRS, क्योंकि जस्ट रिसेंट इवेंट से ही पूछ रहा है। तो चौदह, अट्ठाईस और उनतीस तारीख को अगर आपका एग्जाम है तो आप इस वीडियो को जरूर देखें और अंत तक देखें, ये आपको परफेक्ट है कि बेनिफिट दिलाकर जाएगी। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, एग्रीकल्चर के अच्छे अपडेट्स और अच्छे कंटेंट आपको यहां से मिलते हैं। देखिए ये बहुत रिसेंट हुआ था। आप सात तारीख का एग्जाम का अगर रिव्यू देखिएगा तो उसमें CURRENT AFFAIRS से ये क्वेश्चन आया हुआ था, हु वोन प्रो कबड्डी 2022। अब आप सोच कर देखिए, जो कैंडिडेट सात तारीख को एग्जाम दे रहा है तो वो ज्यादा से ज्यादा क्या सोचेगा, अक्टूबर नवंबर या पिछले छह महीना तीन महीना का CURRENT AFFAIRS पूछेगा। बट आप ये देखिए अठारह दिसंबर दो हज़ार बाईस, अठारह दो हज़ार, अठारह दिसंबर दो हज़ार बाईस का CURRENT AFFAIRS है, मतलब just recent, not only December, recent December, मतलब जस्ट एंड होने वाला है और आपसे पूछ दिया जा रहा है। स्टूडेंट्स मैथ रीजनिंग इंग्लिश बनाने में लगे हुए हैं और स्टैटिक जीके पढ़ने में लगे हुए हैं, बट ये CURRENT AFFAIRS कहां से उठाकर पूछ रहा है, एकदम रिसेंट पूछ रहा है। तो आपको इस बात का एकदम ख्याल रखना होगा कि CURRENT AFFAIRS कहां से पूछ रहा है और उसको ट्रैक करें। तो ये आपको परफेक्ट सिग्नल मिल रहा है इससे। जो कैंडिडेट एग्जाम दे चुके हैं वो अपना एग्जाम नहीं सुधार सकते हैं, ये कंफर्म है, बट आप अपना एग्जाम सुधार सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से, या आप थोड़ा सा ट्रैक कर लें, इसका रिकॉर्ड देखें कि किस तरह से CURRENT AFFAIRS पूछ रहा है, क्योंकि CURRENT AFFAIRS मोटा मोटी पांच पूछ रहा है, पांच छह CURRENT AFFAIRS पूछ रहे हैं और CURRENT AFFAIRS ऐसे पूछ रहे हैं जो आपको ट्रैक करना मुश्किल हो रहा है।
कवर करना बहुत मुश्किल है। दूसरी बात है कि जो स्टैटिक पार्ट पूछ रहा है, जैसे ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, साइंस का पार्ट हो गया, ये सब थोड़ा सा इजी पूछ रहा है, बट उसको टफ कहाँ पे करना है? टफ करना है उसको CURRENT AFFAIRS में। तो CURRENT AFFAIRS वो टफ सेक्शन लेकर जा रहा है, क्योंकि CURRENT AFFAIRS एक दिन दो दिन का चीज है नहीं, बहुत सारे डाइवर्स इसमें टॉपिक्स हैं और उसको कम टाइम में कवर करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। बट आप चुनिंदा टॉपिक पढ़कर जाइए और हो सकता है कि आपका एग्जाम में ये एग्जैक्ट भिड़े। तो देखिए ये रिसेंट पूछा था कि प्रो कबड्डी 2022 किसने जीता है, जय जयपुर पिंक पैंथर्स ने जीता है। बस इस वीडियो के माध्यम से मैं ये बताना चाह रहा हूं कि CURRENT AFFAIRS कहां से पूछ रहा है, क्योंकि ये क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में आने से रहा, बट रिसेंट का CURRENT AFFAIRS पूछ रहा है, ये मैं आपको प्रूफ करके बता रहा हूं। तो जयपुर पिंक पैंथर ने ये जीता प्रो कबड्डी। तो ये देखिए इतना रिसेंट CURRENT AFFAIRS इसने पूछा। उसके बाद अगला देखिए कोप 15 कहां पे हुआ, ये पता है 22 दिसंबर की घटना है। 19 दिसंबर 1922 को हुआ, सॉरी 19 दिसंबर 2022 को हुआ, और ये पूछ दिया, मतलब 22 22 तारीख समझिए, 22 तारीख ये 19 को तो शुरू हुआ, उसके बाद 21 19 को शुरू हुआ, उसके बाद 20 21 ऐसे चला, मतलब 22 को ये CURRENT AFFAIRS में आया। अब ये हुआ कहां था, ये पूछ दिया गया कि मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ था। ये CURRENT AFFAIRS मैक्सिमम लोग गलत करके आ रहे हैं। गलत क्यों नहीं करके आएंगे, क्योंकि ये रिसेंट CURRENT AFFAIRS है। बहुत सारे लोग इस फिराक में रह गए कि हम अपना सेट सेट मारें और अपना मैथ रीजनिंग इंग्लिश ये सब ठीक करें, CURRENT AFFAIRS पे फोकस नहीं कर पाए, तो इस वजह से गलत हो रहा है। तो ये आप देखिए एकदम रिसेंट CURRENT AFFAIRS पूछ रहा है। मेरा कहने का मतलब ये है कि आप एकदम रिसेंट CURRENT AFFAIRS जो आजकल में हो रहा है, अगर आपका एग्जाम 14 को है तो हो सकता है कि 1 से लेकर 10 जनवरी के बीच जो भी घटनाएं हैं, जो भी CURRENT AFFAIRS है, उसका पूछ सकता है। अब आप सोचिएगा कि दिसंबर का पढ़कर जाएं तो नहीं, दिसंबर तो मोस्ट है, एकदम पढ़ ही लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि उसको आप पढ़ ही लीजिए, बट आप टिल 13 जनवरी तक पढ़ कर जाइए, मेरे हिसाब से यही लगता है। नहीं तो कम से कम 10 जनवरी तक तो आप पढ़कर ही जाइए, क्योंकि CURRENT AFFAIRS का सेक्शन पता है वो क्या कर रहे हैं, उसको ब्लैंक रख रहे हैं, जिस दिन एग्जाम है उस दिन उसको पुट कर रहे हैं ऑनलाइन, क्योंकि क्वेश्चन यहां पे छापना नहीं है, ऑनलाइन पुटअप करना है, तो उसके लिए आसान हो जाता है कि लास्ट एट the eleventh hour भी हम क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराने वालों के लिए और क्वेश्चन फ्रेम कराने वालों के लिए, जो क्वेश्चन फ्रेम करते हैं उन लोगों के लिए सबसे बड़ा बेनिफिट है। अब देखिए WORLD CUP से जो FIFA WORLD CURP हुआ उससे क्वेश्चन आया, फर्स्ट शिफ्ट में आया, सेकंड शिफ्ट में आया, थर्ड शिफ्ट में आया, फोर्थ शिफ्ट में नहीं आया।
तो ये WORLD CUP का क्वेश्चन पूछ चुका है, कम चांस है कि पूछेगा, बट फिर भी आप इसको पढ़कर जाइए। गोल्डन बॉल ये सब पूछ चुका है, जो भी इसे क्वेश्चंस बन सकते थे, एक दो क्वेश्चन पूछ चुके हैं, क्योंकि जो एग्जाम कंडक्ट करा रहा है वो भी बहुत शार्प है, वो जान रहा है कि इस टॉपिक से पूछ चुके हैं, ये टॉपिक अगला रटकर ही आएगा। तो FIFA WORLD CUP हो गया, प्रो कबड्डी हो गया, मतलब स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपके रिसेंट इवेंट के बन रहे हैं, चाहे छोटी मोटी खेल भी हुई हो, कुछ भी हुआ हो, आप एकदम पढ़कर जाइए, परफेक्ट पढ़कर जाइए। अब देखिए रिसेंटली ये पूछा कि इलोन मस्क को किसने फोर्ब्स लिस्ट में रिप्लेस किया है। अब ये है कि 15 दिसंबर का खेला है, ये दिसंबर का CURRENT AFFAIRS है भाई। मैं ये बार बार समझाना चाह रहा हूं कि कितना रिसेंट पूछा है, जनवरी 7 जनवरी को एग्जाम हो रहा है और दिसंबर का CURRENT AFFAIRS पूछ रहा है। तो इसका आंसर यही था, बर्नार्ड अर्नॉल्ट ने इसको रिप्लेस किया है एलोन मस्क को, तो इतना रिसेंट पूछ रहा है। अब award and honours, Miss India भी पूछा, अवार्ड एंड ऑनर्स जो रिसेंट है, जो अभी हाल फिलहाल में जो भी अवार्ड्स मिल रहे हैं या पहले मिल चुका है। देखिए अवार्ड्स एंड ऑनर्स इस साल का जो है वो पूरा पढ़कर जाइए, आपके पास पूरा समय है, एक सप्ताह है, आराम से आप पढ़कर जाइए, अवार्ड एंड ऑनर्स पढ़कर जाइए, इससे क्वेश्चन आपको एक ना एक जरूर मिलेगा। उसके बाद रिसेंट CURRENT AFFAIRS जरूर पढ़कर जाएं। अब अपकमिंग इवेंट जो है, इंपॉर्टेंट अपकमिंग इवेंट्स है, जो भी या तो मोदी जी कर रहे हैं या जो भी है। अब जैसे कि देखिए जी ट्वेंटी इंडिया में होने वाला है अगला, तो उसको पढ़कर जाइए। जो भी अपकमिंग इवेंट्स है अगर इंडिया में होने वाले हैं तो उसको पढ़कर जाइए, या कहीं और भी होने वाले हैं तो उसको भी पढ़कर जाइए। अपकमिंग इवेंट्स क्या हैं, अभी जनवरी में क्या घटना हो रही है, इंपॉर्टेंट जो भी घटनाएं हुई है स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो या जो भी घटनाएं हैं, आप बिल्कुल उसको पढ़कर जाइए। ये सब क्वेश्चंस आपको जरूर वहां पे मिलेगा। मेरा इस वीडियो के माध्यम से आपको यही बताना था कि CURRENT AFFAIRS पकड़ने का बेस्ट तरीका आपके पास क्या है कि दिसंबर, दिसंबर और जनवरी, टेंथ जनवरी तक का आप CURRENT AFFAIRS बिल्कुल पढ़कर जाइए। जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स है वो पढ़कर जाइए, कहीं से भी पढ़ लीजिए, बहुत सारे लोग वीडियो डालते हैं, आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं। बाकी टॉपिक वाइज जो वीडियोस हैं मैं डालूंगा, बट मैं यही कहना चाहता हूं कि CURRENT AFFAIRS आपका यहीं से पूछ रहा है, आप पीछे नहीं जाइए, एकदम रिसेंट इवेंट्स पूछ रहा है। तो CURRENT AFFAIRS पे अगर आपको पकड़ बनाना है या CURRENT AFFAIRS में स्कोर करना है तो रिसेंट इवेंट पढ़कर ही जाइए। मैं बार बार इस बात को रिपीट कर रहा हूं। फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। धन्यवाद।